Sarhad Ke Us Paar में खुशामदीद, स्वागत। दोस्तों, मैं 15 साल का था जब अमेरिका में 9/11 के अटैक्स हुए। ये वो इवेंट था जिसने हमारी ज़िंदगी को हमेशा हमेशा के लिए बदल दिया। मुझे अच्छी तरह से याद है कि हम उस दिन स्कूल गए और स्कूल में जाके जब अखबार खोल के देखा तो वहाँ ट्विन टावर्स की फोटो थी। शायद उससे पहले हम में से कोई जानता भी नहीं था कि ट्विन टावर्स हैं क्या। इतना ज़रूर जानते थे कि न्यूयॉर्क शहर है जहाँ पे बड़ी-बड़ी इमारतें होती हैं, मगर ये किसी को नहीं पता था कि वर्ल्ड ट्रेड सेंटर में 15-20 हज़ार लोग काम करते थे और वहां पर दो टावर्स के अंदर प्लेन आए और उन्होंने ना सिर्फ उन टावर्स को क्रैश किया बल्कि हमारी ज़िंदगी को भी हमेशा हमेशा के लिए बदल दिया। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि 9/11 ने हमारी ज़िंदगी को किस तरह से बदला। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया है Barrister Hamid Bashani साहब ने। Welcome to the show sir.
Thank you जनाब, thank you.
Bashani साहब, इससे पहले कि मैं सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करूं, आपसे ये जानना चाहता हूं, आप उस दिन कहाँ थे जब ट्विन टावर्स का अटैक हुआ?
ये तो आपने बड़ी पुरानी और दर्दनाक यादें ताज़ा कर दी जी। उस दिन, उन दिनों एक्चुअली मैं यहाँ टोरंटो में अभी स्ट्रगलिंग फेज़ में था और मैं रात को काम करता था उस वक्त। मैं रात को सिक्योरिटी में काम करता था, क्योंकि दिन को हम ये एजुकेशन वगैरह के चक्कर में और एग्ज़ाम के चक्कर में होते थे। तो रात को तो वो सुबह सुबह आके मैं पाँच बजे सोया। अब वो टाइम का एग्जैक्ट मुझे नहीं पता, लेकिन कोई थोड़ी देर बाद अभी मैं सो ही रहा था गहरी नींद में, तो मुझे फ़ोन आ गया न्यूयॉर्क से। तो मैंने कहा यार ये किसने फ़ोन कर दिया इतने सवेरे सवेरे। वो हर हमारे जानने वालों को पता था कि हम रात को काम करते हैं, दिन को सोते हैं। मैंने कहा डेफिनेटली कोई इमरजेंसी है। तो मैंने फ़ोन उठाया तो वो मेरे एक दोस्त थे, उन्होंने कहा जी आप जो है वो टेलीविज़न ऑन करें। तो मैंने कहा भाई क्या हो गया? कहता है बस तबाही हो गई, न्यूयॉर्क जो है ना वो तबाह बर्बाद हो गया, आप ज़रा खोलें तो सही। तो मैंने वो टीवी ऑन किया तो I was stunned, I was really, जो कि मैं जो है सोच भी नहीं सकता था ना, जो कि बहुत क्लियर किस्म की पिक्चर्स थी। और ज़ाहिर है आपको ये एडवांटेज था कि आपने वो टावर्स देखे नहीं थे। हमें ये डिसएडवांटेज या एडवांटेज था कि हमने वो टावर अभी रिसेंटली, उससे कुछ अर्सा पहले मैं न्यूयॉर्क गया था। तो न्यूयॉर्क में जब आप जाते हैं तो फिर आप इस तरह की चीज़ें जो है ना वो बड़ी नोटेबल होती हैं और प्रोमिनेंट जो लैंडस्केप है उसका हिस्सा। तो मैं जो है ना वो हैरान और परेशान, तो वो पूरा दिन हम टीवी पे बैठे रहे, आपस में बातें इधर उधर फ़ोन पे करते रहे। तो ये था मेरा जी किस्सा, और नींद वगैरह उड़ गई और बिल्कुल हमें एहसास हो गया कि we are getting into a new world.
उससे पहले की जो ज़िंदगी हुआ करती थी, थोड़ा-सा उसके बारे में बताएँ और फिर ये बताएँ कि वक़्त के साथ-साथ उस लाइफ़ में कितने चेंजेज़ आए? आपके पास उन दिनों पाकिस्तान का पासपोर्ट रहा होगा, तो कितना मुश्किल था आपके लिए उस सोसाइटी में रहना या उस पासपोर्ट को कैरी करना, उसके साथ में ट्रैवल करना? आप मुमकिन है अमेरिका भी गए होंगे, तो आपके ज़हन में और आपके जैसे न जाने और कितने लोग होंगे जो कि इन मुल्कों से आए थे, जो कि शक के दायरे में थे, आपके लिए कितने चैलेंजेस थे?
देखें जी, उन दिनों चूँकि ज़ाहिर है हम नए-नए आए थे यहाँ नॉर्थ अमेरिका में और डेफ़िनेटली मैं जो प्री 911 की बात कर रहा हूँ, तो प्री 911 जो है वो मेरे पास पाकिस्तानी पासपोर्ट था। और फिर चूँकि हम एक स्ट्रगलिंग किस्म के फ़ेज़ में थे, तो हम ज़्यादा ट्रैवल करते थे, बहुत ज़्यादा यानी बसों पे या इस तरह की चीज़ों पे इंस्टेड ऑफ एरोप्लेन या अपनी गाड़ी के। तो उस वक़्त मैं 2-3 दफ़ा न्यूयॉर्क गया प्री 911 ज़रा आप उसको कंपेयर करके देखें, कंपेरेबल सिचुएशन मैं आपको बता रहा हूँ। तो अकेला भी और दोस्तों के साथ भी, तो हम बस में बैठ के जाते थे। हमारे पास कैनेडियन परमानेंट रेज़िडेंसी का जो है वो पेपर होता था, लेकिन पासपोर्ट तो बहरहाल पाकिस्तानी था। तो वहाँ बॉर्डर पे हम जाते थे। दो तीन दफ़ा जब मैं गया, मुझे नहीं याद कि एक दफ़ा भी किसी इमिग्रेशन ऑफिसर ने कोई एक या दो से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे हों, जो एक स्टैंडर्ड क्वेश्चंस हैं कि कहाँ जा रहे हैं, किस लिए जा रहे हैं, जो कि दुनिया के हर एयरपोर्ट पे आप अपने मुल्क में भी जाएँ तो इमिग्रेशन वाले पूछते हैं, जो उनके मैनुअल में लिखे होते हैं। इसके अलावा कभी किसी ने हमें ना कभी शक की नज़र से देखा, ना कोई इस तरह पूछने की कोशिश की। तो ये दो तीन दफ़ा का मेरा एक्सपीरियंस है। और हम मुख्तलिफ़ जगहों पे, मैं एक जगह नहीं, यहाँ से जो कि हमारे बॉर्डर्स जो है ना वो एक न्यूयॉर्क स्टेट के साथ भी ओपन होते हैं, दूसरी जो फ्रेंच स्पीकिंग एरिया कनाडा का है उससे भी जाके जो है वो न्यू इंग्लैंड की उन स्टेटों के साथ, तो मैं सब पे गया। एक तो बॉर्डर्स की बात है और जो इमिग्रेशन ऑफिसर्स की रिस्पेक्ट होती है डेवलप दुनिया में एक ट्रैवलर्स के साथ, जिस तरह का मुझे कतन कोई फ़र्क नहीं नज़र आया कि मेरे पास कौन सा पासपोर्ट है। और फिर उन मुल्कों में इंटर होने के बाद भी न्यूयॉर्क शहर से लेके तो जो छोटे से छोटा कस्बा है उसमें मैं गया, क्योंकि हमारे बहुत दोस्त थे तो उनको मिलने हम जाते थे। एक ऐसे कस्बे में भी गया जहाँ की आबादी को दो तीन हज़ार से ज़्यादा नहीं थी। और वहाँ जब आप लोग घूम रहे हों एक ग्रुप की शक्ल में, ब्राउन या हमारे कलर के लोग, तो डेफिनेटली नोट होते हैं। आप रेस्टोरेंट में जाते हैं, इधर उधर जाते हैं, तो कहीं किसी भी जगह पे हमारा जो है वो मैंने नोट नहीं किया कि हम यहाँ पे कहीं बाहर से ट्रैवल करके आए हैं या अजनबी हैं। बल्कि एक दफ़ा मुझे याद है कि एक दफ़ा हम रात को देर हो गई हमें, हम 2 दोस्त थे। तो ये टैक्सी वगैरह भी वो चूँकि बहुत स्मॉल टाउन था तो उसमें भी टैक्सियाँ भी शाम को 7-8 बजे ख़त्म हो जाती थी, चूँकि कोई मूवमेंट ही नहीं थी, बसेस तो सवाल ही नहीं था। तो हमने कहा कि यार पुलिस को कहते हैं, तो हमने पुलिस को कहा। तो उन्होंने कहा नो प्रॉब्लम हम आपको राइड देते हैं और उन्होंने जिस इज़्ज़त और एहतराम के साथ हमें ले जाके वहाँ पे छोड़ा। तो ये तो हमारे एक्सपीरियंस हैं प्री 9-1 और 911 के बाद तो सिचुएशन आप यूँ समझ लें कि टोटली उसके उलट हो गई। अ, उसका हमारी ज़िंदगी में ये फ़र्क पड़ा कि हम पाकिस्तानी पासपोर्ट के बजाय कैनेडियन पासपोर्ट हमने कैरी ऑन करना शुरू किया। लेकिन मैं आपको पर्सनल एक्सपीरियंस बताता हूँ कि उससे फ़र्क कितना पड़ा। यानी कहाँ पाकिस्तानी पासपोर्ट पे इतने इज़्ज़त व एहतराम से आपको जो है वो अकोमोडेट कर दिया जाए, एक ऐसा पासपोर्ट जिसको पूरी दुनिया में शक की नज़र से देखा जाता है, था उस वक़्त भी और आज भी। क्योंकि उस वक़्त अगर टेररिज़्म इसके साथ एसोसिएट नहीं था, लेकिन और बहुत चीज़ें, कहानियाँ इसके साथ जुड़ी थी। मसलन ड्रग डीलिंग है, इल्लीगल इमिग्रेशन है, सबसे बड़ा जो शक होता था कि हमें इन्वेस्टिगेट करते थे दुनिया के एयरपोर्ट पे कि कहीं ये छुपने के लिए तो नहीं आ गया, जो कि बहुत ज़्यादा पाकिस्तानियों के साथ एक था। वो लोग आते थे पंजाब से, इधर-उधर से, तो उनके बारे में ये मशहूर था कि ये आते ही इसलिए हैं कि वापस ना जाएँ, तो ज़ाहिर है इमिग्रेशन में भी ये चीज़ें मशहूर थी। लेकिन इसके बावजूद मैंने अमरीकियों का स्पेसिफ़िकली आपको बताया। और इसमें ये डीलिंग जो है ये यूरोप और अमेरिका में काफ़ी डिफरेंट थी उस वक़्त भी और आज भी डिफरेंट है। तो उसके बाद जब मैं पाकिस्तानी पासपोर्ट ख़त्म किया हमने, कैनेडियन सिटीज़नशिप ली, तो उसके बाद मैंने बहुत अरसा तो मैं यूनाइटेड स्टेट नहीं गया, लेकिन एक दिन मुझे जाना पड़ा, एक कॉन्फ्रेंस थी। तो मैं एयरपोर्ट पे चला गया। तो उस वक़्त ज़ाहिर है उस वक़्त तक हमारी ज़िंदगी में <laughs> ये तब्दीली भी आ गई थी कि हम बस के बजाय जहाज़ पे बैठें या अपनी गाड़ी पे जाएँ, तो वही हमने करना शुरू किया।
एक सेकंड उसमें my name is Khan film याद आती है, लोगों को नहीं पता तो Barrister HamidBashani Khan उसमें दिख एंड में आता है, तो आप भी अपनी वो my name is Khan वाली स्टोरी प्लीज़ हमें बताएँ।
वो <laughs> <laughs> नहीं, उसमें खान वाली नहीं, कोई भी नाम आपका हमीद, खान, अब्दुल, मोहम्मद ये सारे उसमें आते हैं।
हुँ।
तो मैं जब एयरपोर्ट पे गया तो मुझे शक तो था ना चूँकि सारे दोस्त हमारे जो ट्रैवल करते थे या जो हम अखबारें पढ़ते हैं, जो मीडिया में आता था, तो इस तरह तो मेरे लिए कोई शौक की बात नहीं थी। लेकिन इमिग्रेशन ऑफिसर ने और उसमें प्लस पॉइंट ये था कि इमिग्रेशन कनाडा में ही होती थी।
टोरंटो पियर्सन इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे। यहीं से इमिग्रेशन लेके करके आप जाते थे तो वहाँ फिर कोई आपकी इमिग्रेशन नहीं होती थी। वो उन्होंने भी इसीलिए की कि उनको वहाँ बहुत ज़्यादा प्रेशर आ, आ जाता था, दुनिया भर से मुसाफिर आ रहे हैं। तो उन्होंने जो उनके बहुत करीब करीब मुल्क थे, दोस्त मुल्क थे, जैसे कनाडा है, वहाँ अपनी इमिग्रेशन बैठा ली कि वहीं से क्लियर कर लें। तो इसलिए हमें बड़ा एक कॉन्फिडेंस लेवल था। आप इस मुल्क में रह रहे हैं, लॉ प्रैक्टिस कर रहे हैं, फाइनेंशियली सोशल स्टैंडिंग है आपकी, लोगों को जानते हैं, तो उस वो इतना वो खौफ नहीं होता कि अपने एयरपोर्ट पे जा रहे हैं तो ठीक है, क्या हुआ, वापस आ जाएंगे। तो वो मैं गया तो ऑफिसर ने मुझे बड़े जो है वो तरीके से और रिस्पेक्ट से कहा कि जी आपका नाम तो वो जो नो फ्लाई लिस्ट है उस पर है। मैंने कहा अच्छा तो फिर क्या होगा? <laughs> तो उसने कहा कुछ नहीं होगा, आप तशरीफ़ रखें तो आप अपनी आईडीज़ दें तो हम अभी जो है इसको क्लियर करते हैं। तो मैं वहाँ पे बैठ गया तो उन्होंने तकरीबन आधे घंटे में, चूँकि वो फिर पूरी दुनिया के इमिग्रेशन प्रोसेस में ये होता था कि हमीद, अब्दुल, खान, मोहम्मद ये क्लियर होते थे, कहीं उनको लिस्ट पे आ गए तो वो फिर बैठ के उनकी आईडीज़ को इंडिविजुअली वो फिर टेस्ट करते थे कि ये वो बंदा नहीं है, और जब उनको यकीन हो जाता तो फिर दे let you go. तो वो फिर उन्होंने क्लियर किया। ये मेरा एक्सपीरियंस यहाँ पे हुआ इमिग्रेशन का। तो ज़ाहिर है कि डेफिनेटली फिर मैंने जो फ़्लाइट यहाँ से आगे गया तो उसको लोकल फ़्लाइट कंसीडर किया गया। ये तो है ऑफिशियल्स का चीज़, लेकिन मैं आपको बताऊं कि उसके बाद मैं एक ट्रैवल कर रहा था फ्रॉम ब्रसेल्स से मैं आ रहा था टोरंटो, तो हमारी फ़्लाइट कनेक्ट होती थी इंग्लैंड में। तो ब्रसेल्स एयरपोर्ट पे हम बैठ गए तो वहाँ एक यंग लेडी आके मेरे पास बैठ गई जो वहाँ की थी, बेल्जिक। तो वो कहने लगी कि मैं भी कनाडा जा रही हूँ, फ़्लाइट है। तो हमारी बातचीत शुरू हो गई और वो बातचीत काफ़ी हमारी जो है ना एक तरह की वो जिसको कहते हैं ना कि मीटिंग ऑफ माइंड की शक्ल इख्तियार कर गई। हमने मुख्तलिफ टॉपिक्स पे बात करनी शुरू कर दी। She was visiting Canada, things like that. और हमारी कदर मुश्तरक ये डेवलप हो गई कि हमने फ़्लाइट चेंज करनी है इंग्लैंड से, और उस फ़्लाइट में तकरीबन कोई थर्टी फाइव मिनट का वक्फ़ा था जो हमने ब्रसेल्स से ली थी। तो इसलिए हमारी ये बड़ी एक चीज़ थी कि ये हम कैसे करेंगे। तो हमने वहाँ से तैयारे से उठ उतर के तो हमने दौड़ लगा दी, क्योंकि वो आपको पता है हीथ्रो के जो टर्मिनल्स हैं और ये हैं, बहुत लंबी दौड़। उन दिनों हम बड़ी फार्म में थे, एक्सरसाइज भी करते थे, शुक्र है। तो वो करके तो अब हम पहुंच गए जी इमिग्रेशन तक, कोई दस मिनट रहते थे।
तो जो ही हम पहुँचे, she was a white lady, उसने अपना पासपोर्ट देखा तो उन्होंने कहा go ahead we were waiting for you. जो ही मैंने दिया तो उन्होंने पासपोर्ट पे नाम देख के तो एकदम उनके जनाब सिलसिले बदल गए। <laughs> उन्होंने कहा जी आप तशरीफ़ रखें। मैंने कहा फ़्लाइट में 10 मिनट है। उन्होंने कहा कोई बात नहीं, हम फ़्लाइट को थोड़ा-सा होल्ड कर लेंगे, you just sit there, हमने चेक करना है आपका नाम, आपकी आप उस लिस्ट पे तो हमने क्लियर करनी है। That was in England.
हुँ, हुँ।
तो वो फिर मैं चलो उन्होंने तो 10-15 मिनट में लिस्ट क्लियर कर ली। Can you imagine I was the last passenger, everybody was waiting for me. तो जब मैं नमूदार हुआ तो वो खातून वहाँ खड़ी थी, दैट यंग लेडी, और ज़ाहिर है सारे मुसाफिर मुझे सर से पैर तक देख रहे थे। तो उस खातून ने जो है ना वो मुझे देखा और मुँह फेर लिया।
बिल्कुल।
हमारे दरमियान एक बहुत ही गहरी किस्म की गपशप शुरू हो चुकी थी। लेकिन अब वो मेरा बोझ बर्दाश्त नहीं कर सकी। यानी she was not ready to talk to me in a situation like this कि जबकि हर आदमी जो है वो मुझे मशकूक नज़रों से देखना शुरू हो गया। ऑल्दो कि इसमें कोई बात नहीं थी, कोई मैं हकीकत में कोई ऐसा आदमी नहीं था, लेकिन किसको पता है इस बात का।
हुँ, हुँ।
ये आप देख लें कि डिफरेंस कहाँ कितना आ गया कि आपको तैयारे में और ज़ाहिर है आप वॉशरूम में नहीं जा सकते, आप उठने से गुरेज़ करते हैं, आप अपने साथ बैठे हुए आदमी के साथ गुफ्तगू नहीं कर सकते। ये लाइफ चेंजिंग जी, टोटल सिनेरियो, लैंडस्केप ही बदल गई। और इस तरह के फिर जो वाक़यात हैं, वो मैंने विदिन कनाडा और विदिन यूनाइटेड स्टेट और लोगों के यानी इंडिविजुअल का ये लड़की का वाक़या मैं आपको इसलिए सुना रहा हूँ कि एक इंडिविजुअल के रवैये कैसे बदलते हैं। इस तरह हमारे यहाँ पे जो वर्क फ़ोर्स थी, वर्क प्लेसेस थी अ, जो हम लोगों को मिलते-जुलते थे, सड़कों पे चलते थे, वो सारी चीज़ एकदम लोगों का जो है ना एक माइंडसेट और ये ज़ाहिर है कि जितना वसी पैमाने पे मीडिया अ, इस चीज़ को हाइलाइट कर रहा था, उसी हिसाब से लोगों की एक माइंडसेट में तब्दीली आ रही थी। तो वो मैंने एकदम बदलते देखा, जो कि अल्टीमेटली जाके 10-15 साल बाद फिर बदला। डेफ़िनेटली, लेकिन वो 8-10 साल हम लोगों के लिए बहुत मुश्किल साल थे, अपने कलर की वजह से, नाम की वजह से या रिलिजन की वजह से।
सोसाइटी में किस तरह के चेंजेज़ आपने देखे? रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जब आप कहीं बाहर जाते हैं, लोगों से मिलते हैं, कुछ दोस्त जो पहले बड़ी गर्मजोशी से मिलते थे, उनके रवैये में आपने क्या तब्दीली देखी?
डेफ़िनेटली जी, नुमायाँ तब्दीली थी, जिसको आप महसूस कर सकते हैं। और अगर आप पब्लिक में जाते हैं, सबवे पे जाते हैं, एयरपोर्ट पे जाते हैं, रेस्टोरेंट पे जाते हैं, एवरीवेयर। तो उसमें आप नोट कर सकते हैं, हालाँकि कैनेडियन जो है ना, they are very polite people by nature.
ये अमरीकी भी यही कहते हैं। और अमेरिका और कनाडा में अगर कोई फ़र्क करे ना छोटी-छोटी बातों को, तो सबसे बड़ा फ़र्क ये होता है कि बहुत ज़्यादा पोलाइट हैं कैनेडियन। जब यूँ ही आप बॉर्डर क्रॉस करते हैं तो आपको एकदम फ़र्क नज़र आता है अमेरिका और कनाडा में। वहाँ से इधर आते हैं तो आपको एकदम लगता है hi, hello, how are you, बूजू, मिस यू, ये सारी चीज़ें एकदम बहुत बढ़ जाती हैं। वहाँ मुमकिन है कोई आपको कुछ भी ना कहे, हेलो हाय दूर की बात है, गुड मॉर्निंग गुड इवनिंग का उस उस टाइप का जो है वो नहीं। तो ये जहाँ पे कम हुआ हम जैसे लोगों को, हमें खुद ही गुड मॉर्निंग या गुड इवनिंग कहना पड़ता था, खुद आगे से <laughs> जो है वो कोई जवाब दे दे तो हम भी उसको लेते थे एक बड़ी तोहफे के तौर पे। तो ये तो खैर हम लोगों का ये था, मैं आपको बता दूं। और जो लोग, हम तो चूँकि अपीयरेंटली मतलब मैंने दाढ़ी मूछें नहीं है वगैरह वगैरह, तो मुमकिन है मुझे कम रेजिस्टेंस थी। जो हमारे जानने वाले या दोस्त जिनके पूरे दाढ़ियाँ थी, मूछें थी या उस तरह के हुलिये थे या वो ड्रेसिंग उस तरह की करते थे, उनको तो मतलब एज ए क्रिमिनल डील किया जाता था। आपको याद होगा कि ये तो मुसलमान को छोड़ें, यहाँ न्यूयॉर्क में कुछ हमारे दो, जो सरदार भाई थे, उन पे हमले हुए और उन पे आवाज़ें कसी गई और इस तरह की, महज़ इसलिए कि पगड़ी और दाढ़ी, चूँकि कुछ लोग डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते।
बिल्कुल।
और ज़ाहिर है बुनियादी तौर पे ये सोसाइटी के बहुत ज़्यादा इग्नोरेंट लोगों के रवैयों में ही तब्दीली आई थी। जो पढ़े लिखे लोग थे या बहुत ज़्यादा तहज़ीब याफ्ता लोग थे, वो समझते थे कि भाई इसमें अगर कुछ लोगों ने ये दहशतगर्दी की कार्रवाई की है तो इसमें आम लोगों का या किसी और का क्या कसूर है। लेकिन इस चीज़ को सेटल डाउन होने में आठ दस साल में आपको बताऊं कि ये लगे, और ये एक्सपीरियंस हमने हर जगह पे किया, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी से लेके एयरपोर्ट से लेके पब्लिक ट्रांसपोर्ट से लेके पब्लिक प्लेसेस तक, हर जगह कहीं ना कहीं आप तब्दीली देख सकते थे।
आज सितंबर 11 को 20 साल हो चले हैं। अमेरिका ने इस पूरे वॉर ऑन टेरर में 8 ट्रिलियन डॉलर से ज़्यादा पैसा लगाया पूरी दुनिया भर के अंदर ऑपरेशंस में। आपका क्या ख्याल है, आज हम कितने सेफ हैं 20 साल बाद?
ये तो <clears throat> पहले तो हम पर्सनल रुदाद सुना रहे थे, ये पॉलिटिकल हो गई। और इस पे मैं बड़ी मेरा इनपुट है एंड डेफिनेटली इसके लिए पाँच छः प्रोग्राम्स की ज़रूरत है। अमेरिका ने बेतहाशा पैसा लगाया, जो वार ऑन टेरर उन्होंने लॉन्च की, उसमें न सिर्फ पैसा बल्कि इंसानी कुर्बानियां भी उन्होंने दी। सिर्फ अफगानिस्तान में अराउंड लाइक 2600 से ज़ायद इनके लोग मारे गए, इराक में देखें, जगह जगह देखें।
तो उसमें फोकस क्या था? वार ऑन टेरर। और एजेंडा क्या था कि हमने दुनिया में ऐसे हालात पैदा कर देने हैं कि टेररिज्म नहीं पनप सकता। और अमेरिकियों का फोकस ये था कि अमेरिका को उसके कैसे बचाया जाए, सेफ कैसे किया जाए। तो उसमें मैं कुछ अरसा पहले इस पे जो है वो स्टडी कर रहा था कि 911 के बाद से लेके तो आज 2021 तक अमेरिका के अंदर जो तब्दीलियां आई हैं वो नोटेबल हैं। पहली बात ये है कि 911 से पहले जो अमेरिका के अंदर अटैक हुए हैं, टेररिस्ट अटैक हुए हैं, वो मुस्लिम कम्युनिटी की तरफ से नहीं थे। वो तो जो टिमोथी ने ओकलाहोमा वो जो बमिंग का वाक़या था, इस तरह के सफ़ेद फाम लोगों की बमिंग थी, इस तरह के वाक़यात थे कि 911 के बाद फोकस जो है वो उन लोगों से हटके तो इधर आ गया, जो इस्लामिक फंडामेंटलिस्ट या टेररिस्ट या एक्सट्रीमिस्ट पे नज़र जो है वो चली गई, जिसकी वजह से जो वेट था ना अमरीकी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज का और जस्टिस सिस्टम का, वो सारे का सारा इन पे फोकस हो गया। और सिमिलर और कंपेरेबल ऑफेंसेस में जो सफ़ेद फाम लोगों के इस तरह के ऑफेंस थे, इंक्लूडिंग टेररिज्म या ग्रुप की शक्ल में हमले या ये सारी चीज़ें जो टेररिज्म की डेफिनेशन में आती हैं, उनको उन्होंने चार्ज करना शुरू किया गैंग रिलेटेड चार्जेस के साथ, या फिर इस तरह के ऑफेंसिव ऑफेंसेस में जिसका टेररिज्म से कोई ताल्लुक नहीं, यानी serious criminal offence like attack this and that वगैरह वगैरह। जबकि इस तरफ के जो लोग थे उन्होंने अगर कोई ऐसी हरकत की भी की जो किसी सूरत में टेररिज्म के खाते में नहीं आती, तो उनको भी उन चार्ज किया गया अंडर टेररिज्म, जिसमें कि आप यूं समझ लें कि ये इम्पैक्ट था अमेरिकी जस्टिस सिस्टम का, जिसका मेरे पास बहुत बड़ा रिगार्ड है। आई डीपली मैं आपको बताऊं कि उसकी मैं रिस्पेक्ट करता हूं अमेरिकी जस्टिस सिस्टम, चूँकि अमेरिकी पॉपुलेशन एक एक टफ एरिया है वहाँ पे जस्टिस सिस्टम डिस्प्ले करने के लिए, is not a easy place to rule.
True.
तो वहाँ पे जिस तरीके से उन्होंने चीज़ों को संभाला हुआ है और जितना neat and clean justice system है, ये कोई मजाक नहीं है। जिन लोगों को इन चीज़ों का तजर्बा है उनको पता है कि इसके अंदर क्या है, and I really appreciate that. लेकिन उन्होंने इस तरह के ये काम करने शुरू किए जिसके नतीजे में मेरा अपना ये थीसिस है कि गुज़श्ता बीस सालों में अमेरिका के अंदर टेररिज्म जो सफ़ेद फाम एक्सट्रीमिज़म है टेररिज्म की शक्ल में, जिसमें कि रेसिज्म है, जिसमें एंटाई जो ये जो एंटाई गे और एंटाई लेस्बियन मूवमेंट्स हैं, एंटाई अबार्शन मूवमेंट्स हैं, ये जिस तरह के हेट रिलेटेड किस्म के नज़रियात हैं, उसकी बुनियाद पे कई गुना इजाफा हुआ है। अगर आप स्टैटिस्टिक्स देखें तो नाइन वन वन से लेकर आज तक जो अटैक्स जिस तरह की ये वारदातें इन लोगों ने की, इसमें तकरीबन 200 से ज़्यादा लोग मारे गए, जबकि जो इस्लामिक टेररिज्म या एक्सट्रीमिस्ट हैं उन्होंने जो की वो छः सात से ज़्यादा टोटल वाक़यात नहीं, जिनमें ज़्यादा से ज़्यादा एक सौ से ज़ायद बंदा जो है वो उसका शिकार नहीं हुआ। तो दुनिया में तब्दीली क्या आई कि जो इस्लामिक टेररिज्म था वो तो था ही था, ये इसीलिए तो इमारतें गिरी हैं, इसीलिए तो इतने दूर से आके अटैक हुए, उसमें भी इजाफा हुआ रद्द अमल के तौर पे, चूँकि जो पॉलिसी अपनाई गई टेररिज्म के ख़िलाफ़ वो बड़ी इनबैलेंस थी और अब इस पे ये खुद मुतफिक हैं। मसलन ये अब जो कुछ हुआ अफगानिस्तान में, ख्वाह वो ओबामा हो या वो ट्रंप हो या बाइडन हो, तीनों ने अपने अपने अंदाज में तो ये कहा कि अब भागो जी छोड़ के अफगानिस्तान को, किसी ना किसी तरीके से उन्होंने इसको किया, जो एक तरह का कन्फेशन था कि हमारी पॉलिसी में कोई बहुत बड़ा ड्रॉबैक था।
हम्म। सही।
यही बात इराक के अंदर हुई, तो उसकी वजह से इस्लामिक टेररिज्म फ्यूल अप हुआ, उनको बहुत बड़ी तकवीत मिली, इस्लामिक शिद्दत पसंदी बहुत ज़्यादा बढ़ी और इस वक्त जो फंडामेंटलिज्म इस्लामिक सोसाइटीज़ में है वो मेरे असेसमेंट के मुताबिक पचास गुना ज़्यादा है सिंस नाइन वन वन। बिल्कुल उसी तरह मगरब को ये करना पड़ा कि मगरब के अंदर जो वाइट रेसिस्ट, सुप्रामेसिस्ट, जो हेट क्राइम्स वाले लोग और ये हैं, उनमें भी पचास परसेंट ज़्यादा जो है इजाफा हुआ होगा और उन्होंने एक मिलिटेंट ग्रुप्स की शक्ल इख्तियार कर दी, जिसकी एक डिस्प्ले आपने ट्रंप दौर में देखी है। ट्रंप के दौर में ये जो दो वाक़यात हुए, एक तो जो उन्होंने कैपिटल को अटैक किया, वोटिंग के उस प्रोसेस को रोकना, और दूसरा जो जुलूस निकाला था उन्होंने 2017 में, ये दोनों वाक़यात मेरे नज़दीक स्केरी हैं एक ऐसी सोसाइटी में जिसमें रूल ऑफ लॉ है, जस्टिस सिस्टम है और फॉरवर्ड लुकिंग लोग हैं, उसमें इतनी बड़ी तादाद में इस तरह के नेगेटिव ग्रुप्स जो हैं उनका आगे आ जाना मैं समझता हूँ कि एक अलार्मिंग बात है और इसकी वजह यही नाइन वन वन की अटैक्स और उसके बाद इनकी जो पॉलिसीज़ में फ्लॉज़ और ये चीज़ें थी।
जी, तो मैं इसको अगर सम अप करूँ तो जो असल बात आप कह रहे हैं वो ये है कि आज 20 साल बाद भी हम अपनी सेफ्टी और सिक्योरिटी को लेके बेहद फ़िक्रमंद हैं। हर इंसान डरता है बाहर जाने से पहले, फिर वो चाहे किसी रेस्टोरेंट में खाना खाने गया हो या अपने घर के लिए ग्रोसरी की शॉपिंग करने गया हो। आपको ये बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं होता है कि आप जा तो रहे हैं इतने मामूली काम करने के लिए, क्या पता वहाँ से ज़िंदा लौट कर आएँगे भी या नहीं। अगले प्रोग्राम में बात करेंगे कि आज भारत के अंदर हमारे सामने कितने चैलेंजेस हैं, गिवन कि हमारे आसपास जियोपॉलिटिकल सिचुएशन तब्दील हुई है, हमारे इंटरनल चैलेंजेस क्या हैं और हमारे एक्सटर्नल चैलेंजेस क्या हैं, खुसूसन जम्मू और कश्मीर की पूरी सिचुएशन को लेकर। आज आपने वक्त दिया, आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। आपसे कल बात होगी।
Thank you जनाब।